हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही है। बच्चों Class-11th Physics में आज का टॉपिक है शक्ति, साथ में शक्ति और ऊर्जा में अंतर। तो पहले शक्ति के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे आप लोग, इसके बाद शक्ति और ऊर्जा में अंतर, जो कि हर बार पूछा जाता है, इसलिए आप लोग इसे तैयार कर ही लेना। इसके पहले हमने जो भी वीडियोज लेक्चर प्रोवाइड किया बच्चों, वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप लोग देख लेना। चलिए शुरू करते हैं। शक्ति है क्या? पावर। इंग्लिश में दी पावर शब्द जब हम देखते हैं तो उसे लोग हिंदी समझ करके उसका जो मीनिंग है अच्छे से निकालते हैं। आप किसी गांव में चल जाओ ना, बोलेंगे भैया सबसे ज्यादा पावर किसका है आपके गांव में, तो ये पावर का मतलब एक प्रकार से शक्ति है, और शक्ति का मतलब क्षमता। किसी भी फील्ड की बात की जाए, जैसे गांव में दबदबा किसका बना रहता है, जिसके पास पावर होता है। पावर का मतलब हो जाता है वो शक्ति, चाहे वो पावर पैसे से हो जाए, चाहे वो पावर किसी पोस्ट से हो जाए, या वो पावर हो सकता है राजनीति से हो जाए, बड़े नेता साहब हो तो उनकी पावर नहीं बोलते, उनकी चलती है। आपके घर गांव में विवाद हो जाए तो आपके कोई गांव में आपका मुखिया होगा जिसके बात को सब लोग मानते होंगे, बुलाएंगे, बोले उनका पावर अच्छा है। यानी एक प्रकार से शक्ति और क्षमता है, ठीक है। तो अब जरूरी नहीं है कि बिल्कुल आप उसी बस पावर कह सकते हैं कि मान लीजिए एक व्यक्ति 10 किलो वजन उठा सकता था, एक व्यक्ति तो भैया 25 किलो वजन उठा सकता था, और एक व्यक्ति तो 50 किलो वजन उठा सकता था। बस वही बस पावर नहीं होता, एक मेंटली पावर भी होता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं बच्चों, जैसे आप लोगों को एक मजदूर दिखा और मजदूर को देखते होंगे, या आपके घर में हमारे जैसे पिताजी मजदूरी का काम करते हैं तो हम खुद बता रहे हैं, हम भी एक मजदूर के समान काम करते हैं। कभी-कभी हमारे यदि ब्लॉक को आप देखे होंगे, देखते होंगे बच्चों हम भी खेती किसानी करते हैं। तो एक व्यक्ति मान लीजिए एक वस्तु को उठा करके दूसरे स्थान तक रख रहा है जिसका वजन, जिसका वजन 50 किलो है, ठीक है, समझिएगा। तो कहीं ना कहीं उस व्यक्ति की एक ऐसी क्षमता है जिसके कारण वो उस वस्तु को उठा पा रहा है, वो वस्तु पर कार्य लगा, मतलब एक प्रकार से बल लगा रहा है जिससे कार्य हो रहा है। भाई वस्तु जब अपने आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक तो जा नहीं सकता है, मतलब उस पर कोई ना कोई बल लगाया गया, और जब बल लगा तो कहीं ना कहीं कार्य किया गया, तो समय के साथ कितना कार्य कर पा रहा है उसकी शक्ति या क्षमता है। मतलब इकाई समय में कितना मोटर पानी दे रहा है उसकी शक्ति कहलाती है, पावर जिसे बोलने बोलते कितने पावर, कितने पावर हार्स का ये, ये आपका मोटर है, तो वो समय के साथ कितना काम कर रहा है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति की बात करो तो ये जो शक्ति कहलाता है बच्चों, समय के साथ इकाई समय में कितना कार्य कर रहा है वो उसकी शक्ति कहलाती है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति 10 सेकेंड में, आ, 5 मीटर दौड़ रहा है, कोई व्यक्ति 20 सेकेंड में 5 मीटर दौड़ रहा है, मतलब यहाँ पे समझने की बात है, जैसे 1 मिनट में 1 किलोमीटर कोई व्यक्ति दौड़ लिया, कोई व्यक्ति 5 मिनट में 1 किलोमीटर दौड़ रहा है, मतलब उसकी शक्ति कम है जो अधिक समय ले रहा है। तो ऐसे किसी वस्तु को मान लीजिए एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना है, तो कोई व्यक्ति 5 मिनट में उसे पहुंचा दिया, कोई व्यक्ति वजन के कारण उसमें 10 मिनट समय लगा, मतलब वो थोड़ा सा अधिक समय लिया, तो समय अधिक लगे मतलब उसके पास पावर कम है, शक्ति कम है।
तो समय के साथ कोई व्यक्ति कितना अधिक कार्य कर पा रहा है, ठीक है, जो भी व्यक्ति कार्य कर रहा है, यदि व्यक्ति हो सकता है, कोई भी हो सकता है, आप भी हो सकते हो, हम भी हो सकते हैं, तो समय के साथ कितना कार्य कर रहा है वो उसकी शक्ति कहला जाती है बच्चों, ठीक है। परिभाषा देखिए, किसी कार्यकर्ता के कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। दर का मतलब आ गया, मतलब हमेशा याद रखना समय। जब भी दर शब्द आ जाए, यानी कोई कार्यकर्ता इकाई समय में जितने कार्य को कर, करता है या करेगा, वो उसकी शक्ति कहलाती है, जिसे हम पावर से बोलते हैं, पावर। जैसे मान लीजिए टी समय में डब्ल्यू वर्क कार्य किया तो आपका पी बराबर हो जाएगा डब्ल्यू अपान टी। शक्ति खत्म, कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों, कुछ है ही नहीं है यार, कुछ है ही नहीं है। शक्ति क्या है? एक प्रकार से हमारी क्षमता, समय के साथ हम कितना कार्य कर पा रहे हैं वही हमारी क्या है, शक्ति है। अब इसके आगे थोड़ी सी लिखना कि मान लीजिए टी समय में डब्ल्यू कार्य कर रहा है तो पावर हो जाएगा डब्ल्यू अपॉन टी। लेकिन अल्प समय की यदि बात कर दी जाए बच्चों कि यदि अल्प समय, अल्प समय अंतराल पर, क्या हम मान लें अल्प समय अंतराल, छोटा सा समय अंतराल, अल्प समय अंतराल हम मान के चलते हैं डेल टी। अल्प समय अंतराल कितना मान के चलते हैं, डेल टी में अल्प कार्य, में अल्प कार्य, अल्प कार्य कितना हो जाएगा आपका, डेल डब्ल्यू करता है, तब औसत शक्ति या शक्ति कितना निकल कर आएगा बच्चों, एवरेज, लगभग, लगभग की बात की जा रही है, पी एवरेज की बात की जा रही है, वो हो जाएगा बच्चों आपका डेल डब्ल्यू बटा डेल टी। भाई इकाई समय में कितना कार्य किया जा रहा है, मतलब अल्प समय में कितना कार्य किया जा रहा है, वही उसका पावर कहलाता है। अब जब हम तात्क्षणिक की बात करते हैं, मतलब अल्प समय की बात कर रहे हैं, बहुत ही अल्प। तात्क्षणिक का मतलब क्या होता है, किसी विशेष क्षण। तात्क्षणिक शक्ति हम जब निकालेंगे तो इसका मतलब हो जाए किसी विशेष क्षण के लिए, मतलब समय तो बिल्कुल वो जीरो के बराबर है, डेल्टी का मान लगभग लगभग जीरो के बराबर है बच्चों। तात्क्षणिक का जब भी नाम आ जाए इसका मतलब बिल्कुल ना के बराबर, बहुत ही कम, जिसको हम इस पूरे रूप को D W upon D T के रूप में लिख सकते हैं। ये आपका फार्मूला आ गया। कभी-कभी जरूरत पड़ सकता है बच्चों, इसलिए इन फार्मूलों को लिखना भी जरूरी है। अब यदि मैं आपसे कह दूं कि शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, बाट होता है, ठीक है, शक्ति का एसआई मात्रक बाट होता है, ठीक। तो यहां पर आप लोग नोट करके लिख लेना कि शक्ति का एसआई मात्रक, नोट कर लो बच्चों, शक्ति का एसआई मात्रक शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है जानते हैं? बाट होता है, बाट होता है। वैसे तो आप यदि यहाँ पर W का क्या बोलेंगे, वर्क मतलब वर्क यानी कार्य का क्या होता है, जूल, जूल प्रति सेकंड भी होता है। या आप ऐसा भी लिख सकते हैं, कार्य का होता है जूल प्रति समय का हो जाता है सेकंड, तो जूल प्रति सेकंड भी होता है। अब विमीय सूत्र निकालना है तो कार्य का निकालो और समय का निकालो, और अपन रेशियो निकालेंगे तो विमीय सूत्र निकल आएगा। विमीय सूत्र, विमीय सूत्र मैं आपको निकाल कर यहां पर दिखा दूंगा बच्चों, M L square T power minus three, ये आपका विमीय सूत्र है। और इसको विमीय सूत्र हम कैसे निकालेंगे अभी हम बताते हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहें, पूरा विधिवत समझाएंगे विमीय सूत्र। चलिए बच्चों, विमीय सूत्र के लिए यहां पर देखिए फार्मूला सबसे पहले आप देखो, यहां पर देखिए P, देखिए आज हमारा यहाँ ये आज का दिन भैया सत्रह नवंबर वोटिंग हुआ है, हाथ में चुनाव का पहचान है। पावर होता है W अपान टी, मतलब कार्य बटे समय। कार्य बराबर क्या होता है? बल, बल गुणे विस्थापन, बल गुणे विस्थापन, यही होता है बच्चों। और टी का हो गया समय। बल बराबर क्या होता है? बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण, द्रव्यमान गुणे त्वरण। और विस्थापन का दूरी है तो दूरी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। समय का समय रहने दीजिए। अब बच्चों द्रव्यमान का द्रव्यमान ही रहेगा, त्वरण का होता है वेग बटा समय, तो एक समय और था, एक समय और आ गया, तो समय का स्क्वायर हो गया, और दूरी का तो दूरी ही रहेगा। फिर बच्चों द्रव्यमान का द्रव्यमान ही रहता है, लेकिन वेग का तो होता है दूरी बटा समय, तो दूरी बटा समय, समय था दो, अब समय हो गया तीन, और एक दूरी और है। अब इससे आप विमीय सूत्र निकाल सकते हैं। एम कितने हैं? एक है, दूरी कितना है? दो है, समय कितना है? तीन, ऊपर जाएगा तो माइनस लग जाएगा। M L square T power minus three, M L square T power minus three, ये आ गया बच्चों आपका विमीय सूत्र। ठीक है, तो विमीय सूत्र भी निकाल लिए आप। ठीक है, हमारा टास्क ही था मुख्य रूप से हमारा कि शक्ति किसे कहते हैं, शक्ति और ऊर्जा में अंतर। तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, लेकिन वहीं पे जो क्षमता होता बच्चों वो कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है। शक्ति का मान समय पर निर्भर करता है, जबकि समय पर निर्भर नहीं करता। देखिए थोड़ा सा डिफरेंस, यदि एक की परिभाषा पता है तो फिर ऊर्जा की परिभाषा ऑलरेडी बन जाएगा आपसे। ठीक है, शक्ति क्या है बच्चों? कार्य करने की दर समय के साथ, ये जो दर होती है वो आपका शक्ति कहलाता है, लेकिन कार्य करने की क्षमता जो है ऊर्जा है। शक्ति का मान समय पर निर्भर करता है, क्योंकि समय के साथ इकाई समय में, वहीं पे ऊर्जा का मान समय पर निर्भर नहीं करता। शक्ति का एसआई मात्रक बाट होता है, या जूल प्रति सेकंड है, लेकिन वहीं पे ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है बच्चों, ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है। इसका विमीय सूत्र M L square T power minus three, M L square T power minus three होता है, जबकि ऊर्जा का विमीय सूत्र M L square T power minus two. देखिए यहाँ पर समय एक्स्ट्रा जानते हैं क्यों लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ना, कार्य बटा समय, कार्य बटा समय, तो समय एक्स्ट्रा इसलिए माइनस लग गया भाई, नीचे समय रहता है ऊपर जाता तो माइनस लगता है। तो शक्ति और ऊर्जा में अंतर, तीन अंतर है भाई, तीन अंतर तैयार कर लो। बाकी विमीय सूत्र तो आपके निकालने के ऊपर, यदि आपसे विमीय सूत्र निकालना बन रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगा बच्चों। अब यहाँ पर मैं एक चीज आपको सिखा देता हूं बच्चों, यूनिट किसे कहते हैं। यहाँ पर देखिए, विद्युत ऊर्जा का मात्रा किलोवाट घंटा होता है, जिसे बोलचाल की भाषा में हम यूनिट कहते हैं। किलोवाट घंटा मतलब प्रति घंटा में कितना वाट क्षमता हो रहा है उसे किलो से रूप में हम दर्शाते हैं। यहां पर थोड़ा सा देख लीजिएगा, विद्युत ऊर्जा का मात्रक जो होता है वो किलोवाट घंटा होता है, क्योंकि पावर है ना, शक्ति है, तो यहीं पे इसको समझना जरूरी है। यूनिट कैसे निकाला जाता है भाई, शक्ति से संबंधित है। शक्ति का मतलब होता है बल गुणे एक प्रकार से वेग, शक्ति एक बल गुणे वेग से भी निकलता है, ठीक है। तो जैसे हमने कहा P बराबर है आपका W अपॉन T, ये तो सबको पता है, P बराबर आपका W अपॉन T है, तो W बराबर कितना आ जाए P इंटू टी। P क्या है बच्चों, पावर, W क्या है, कार्य, क्या है, कार्य। थोड़ा समझने की कोशिश, इसको मैं समझा रहा हूं आपको तो क्लियर हो जाएगा ना, तो फिर आप हमेशा हमेशा के लिए निकाल सकते हैं, कभी आपके घर में भी दिक्कत होगा तो निकाल देंगे। देखिए बच्चों, जो पावर होता है, मतलब जैसे कितना पावर है वो W अपॉन टी, ठीक है, W अपॉन टी मतलब कितना किलोवाट घंटा कार्य किया गया। तो यहां से निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, W बराबर निकल, निकालना पड़ेगा P इंटू टी, क्या बच्चों, P इंटू टी। अब देखिए थोड़ा सा यहां पर समझेंगे, क्लियर समझ में आ जाएगा आपको। जैसे मान के चलता हूं विद्युत ऊर्जा एक किलोवाट घंटा, मान लीजिए विद्युत ऊर्जा खपत हो रहा है, मतलब कितना जूल इसमें कार्य किया गया, तो एक किलोवाट हम मान के चलते हैं, एक किलोवाट घंटा। इसको हम कैसे निकालेंगे बच्चों, एक किलोवाट का मतलब एक हजार वाट, ठीक है, और घंटा को सेकेंड में बदलेंगे, मतलब साठ गुणे साठ सेकेंड, ठीक। तो ये कितना वैल्यू आ जाएगा बच्चों, छह छायंग छत्तीस, और कितने जीरो आ जाएंगे, तीन यहाँ पे ऑलरेडी था और दो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और बाकी यदि मैं आपसे कह दूं बाट का मात्रा क्या होता बच्चों, तो जूल प्रति सेकंड, जूल प्रति सेकंड, और सेकंड ऑलरेडी है। अब ये सेकंड से सेकंड कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर इसको यदि मैं बदलना चाहूँ, यहाँ पे दशमलव लगा दूँ तीन दशमलव छः, तो कितने जीरो बच्चों, पाँच, और एक दशमलव कारण छः, ये जूल में परिवर्तित हो गया। मतलब एक घंटे में इतना जूल एनर्जी खपत होता है। इसे को हम एक किलोवाट घंटा कहते हैं। और इसी का एक प्रश्न बना, बन जाता है कि एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है, तीन दशमलव छः गुणे दस घाते छः जूल के बराबर होता है। इसे भी आप लोगों को लिखना होगा लिख सकते हैं। बाकी जो आज का टास्क था, शक्ति किसे कहते हैं, शक्ति और ऊर्जा में अंतर, मैंने कंप्लीट करा दिया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको नोट ले, नोट्स लेना बच्चों प्रॉपर रूप से हैंड रिटन नोट्स, तो कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप हमारे ऐप के माध्यम से नोट्स खरीद सकते हैं, बाय कर सकते हैं। एक छोटा सा अमाउंट लिया जाता है, लेकिन प्रॉपर रूप से हैंड रिटन नोट्स आपको दिए जाते हैं।